डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम class 7th exercise 6C को कंप्लीट करेंगे। इसमें हमें जो है एरिया ही यूज़ करना है, स्क्वायर का हो गया या रेक्टेंगल का हो गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा a square park of side. प्यारे बच्चों, इस एक्सरसाइज को हम करेंगे ना तो आपको जो है डायग्राम पे विशेष ध्यान देना है और स्टेटमेंट पे। अगर आपको स्टेटमेंट समझ आएगी तभी आप डायग्राम बनाएंगे, और जितना आप अच्छा डायग्राम बना पाएंगे उतनी ही आसानी से आप जो है सम को सॉल्व कर पाएंगे। तो फर्स्ट जैसे है a square park of side 100 metre. एक पार्क है, स्क्वायर है, तो हमने एक स्क्वायर बनाया, उसकी साइड लिख दी 100 metre. A path 5 metre wide is made all around the garden inside it. तो यहाँ पे इनसाइड का मतलब है अंदर, अंदर चारों तरफ 5 मीटर चौड़ा एक रास्ता बनाया गया। तो चारों तरफ अंदर हमने ये छोटा, यहाँ पे ये रास्ता है, ठीक है मेरे बच्चों, यहाँ पे ये जो रास्ता है तो वो 5 मीटर है, तो चारों तरफ हमने 5-5 मीटर का गैप लेके इसको बना दिया है। ये रफ डायग्राम है, आप स्केल का भी यूज़ करके बना सकते हो। Find the area of the path, तो हमें सिर्फ इस रास्ते का एरिया निकालना है। तो इसका क्या मेथड हो सकता है कि हम पहले बड़ा एरिया निकालें, फिर ये छोटा एरिया निकालें और इस चीज़ को माइनस कर दें बड़े में से, तो अपने आप ये साइड वाला एरिया जो है वो बच जाएगा। तो यही लॉजिक हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है। हमें आसानी हो इसलिए मैंने इसका नामकरण कर दिया है ए बी सी डी, बाहर वाले स्क्वायर का नाम, ई एफ जी एच अंदर वाले स्क्वायर का नाम। तो इससे हमारा जो सम है वो आसान हो जाता है। तो side of square park, park है ये बाहर वाला ए बी सी डी, इसकी साइड है 100 मीटर, तो एरिया हो जाएगा side into side 100 into 100 10,000 metre square. तो बाहर वाला एरिया हमें पता चल चुका है 10,000 मीटर स्क्वायर। अब side of internal square, internal square का नाम हमने रखा है ई एफ जी एच। तो ई एफ जी एच की साइड जो है वो आएगी, देखो 100 तो बाहर वाली थी, अब 100 में से हमें ये सिर्फ अंदर वाली निकालनी है, तो 5 मीटर इधर छोड़ना पड़ेगा, 5 मीटर इधर छोड़ना पड़ेगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे लिखा 100 माइनस 5 माइनस 5, तो ये साइड आ गई हमारी 90। अब एरिया जो होगा ई एफ जी एच का वो कितना आएगा, 90 इंटू 90 8100 मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा एरिया है eighty hundred, 8100 metre square E F G H का। तो रिमेनिंग एरिया जो होगा, बचा हुआ एरिया, वो है इस रास्ते का एरिया। तो ये कैसे निकलेगा, बड़े एरिया में से एरिया ऑफ पाथ कैसे आएगा, area of A B C D minus area of E F G H. तो हम माइनस करेंगे 10,000 में से 8100 को, तो हमारा फाइनल आंसर आएगा 1900 मीटर स्क्वायर एरिया, ठीक है, इस पाथ का। ऐसे ही हमारा नेक्स्ट स्टेटमेंट जो है हमारी वो है सेकंड क्वेश्चन। इसमें है a lawn, uh, is 80 metre long and 60 metre wide. तो ये हमने लॉन बनाया, रेक्टेंगुलर शेप में है, 80 मीटर लंबाई है, 60 मीटर चौड़ाई है।
There is a swimming pool of length twenty into six, इसका मतलब होता है फर्स्ट लेंथ सेकंड ब्रेड्थ। तो हमने बीच में एक छोटा पूल बना दिया है। What will be the cost of putting grass in the remaining part of the field at thirty rupees per metre square. तो हमें ग्रास लगाना है इस रेट पे। तो ग्रास लगाने के लिए पहले जिस जगह में ग्रास लगाना है उसका एरिया हमें पता होना चाहिए। तो हम जो है कहाँ पे लगाना है, putting grass in remaining part of the field. इसका मतलब स्विमिंग पूल को छोड़ के बाकी जो जगह है, तो वो कैसे निकाली जाती है, बाकी जगह टोटल एरिया निकाल के उसमें से इसका एरिया को माइनस कर देंगे तो ये बचा हुआ हमारा रिमेनिंग पोर्शन आ जाएगा। तो हम यहाँ लिखते हैं एरिया ऑफ रिमेनिंग पार्ट कैसे आएगा, एरिया ऑफ एबीसीडी। तो आप भी इस तरह से जब डायग्राम बनाएं तो इसका नाम जरूर दें, और आप जो नाम देते हैं उसी के हिसाब से आपने यहाँ पे रखना है। अगर मैं यहाँ पे नाम लिख रहा हूँ और मैंने डायग्राम नहीं बनाया तो चेकर को या टीचर को क्या पता कि आपने किसका नाम एबीसीडी रखा है। तो जब भी आप यहाँ पे नाम देंगे तो डायग्राम आपका क्लियर जो है वो साथ में बना होगा, तो आपको पूरे मार्क्स जो है उसमें मिलेंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो एरिया ऑफ एबीसीडी बाहर वाला बड़ा rectangle minus area of E F G H, ये छोटा रेक्टेंगल, इसको हम माइनस करेंगे तो ये क्या आएगा, एरिया जो है वो तो फॉर्मूला हमें पता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, तो इसकी लेंथ 80 ब्रेड्थ 60, तो 80 इंटू 60। ऐसे ही इसकी लेंथ 20 और ब्रेड्थ 6, तो 20 इंटू 6, तो ये आ जाएगा 4800 माइनस 120, तो <coughs> माफ़ कीजिए माइनस करके आ जाएगा 4680 मीटर स्क्वायर। तो इतना एरिया जो है ये वाला बचा हुआ है, इसमें हमें ग्रास जो है वो लगवाना है। तो cost of putting grass in 1 metre square area, तो कितने रुपए हैं, 30। तो जो हमने एरिया निकाला है इस एरिया में ग्रास लगाने का खर्चा जो है वो कितना आ जाएगा, 30 इंटू फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एटी, तो ये आ जाएगा one lakh forty thousand four hundred rupees. तो इतना खर्चा आएगा क्या करने के लिए, घास लगवाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, तो थर्ड को हम करेंगे स्टेटमेंट पढ़ के। A rectangular plot is 40 metre long, 16 metre wide. Broad का मतलब वाइड ही होता है, चौड़ा होता है। हमने ये डायग्राम बनाया, 40 मीटर लंबाई में है और 16 मीटर चौड़ाई में है। A road of uniform width 2 metre surround the plot inside it. ठीक है, तो अंदर इसके एक रोड बनाया गया है, दो दो मीटर चा, दो, चारों तरफ से जगह छोड़ दी गई है। Find the cost of paving the road with bricks at 15 rupees per metre. अब एक काम तो हमें करना है कि जो रोड है इसके ऊपर ईंटें लगवानी है और उसका खर्चा हमें बता रखा है। तो पहले तो जिस जगह पे लगानी है उसका एरिया हमें पता होना चाहिए, वो जगह है कितनी। तो एक काम तो हमें करना है रोड का एरिया निकालना है, तो उसका कंसेप्ट क्या लगेगा, बाहर वाले एरिया में से इस छोटे एरिया को माइनस कर दो तो ये रोड का एरिया बच जाएगा, ठीक है। तो उसका हम हिसाब कर देंगे पंद्रह के हिसाब से। फिर covering the remaining part of the plot, अब देखो पूरा प्लॉट था ये वाला, इसमें से अंदर जो है ये चारों तरफ रास्ता बना दिया गया, तो ये बीच वाला हिस्सा जो है प्लॉट का बच गया है। इस हिस्से में घास लगवाना है, तो अंदर वाले एरिया में घास लगवाना है और इस रास्ते पे ईंटें लगवानी है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले length of plot A B C D, सबसे पहले हमने बाहर वाले का नाम रख दिया ए बी सी डी, नाम जरूर रखें उससे आसान हो जाएगा। फोर्टी मीटर है, ब्रेड्थ इसकी है सिक्सटीन मीटर, तो एरिया टोटल आ गया बाहर वाले का स्क्वायर का, मतलब इस पूरी जगह का एरिया जो है वो है सिक्स फोर्टी मीटर स्क्वायर। फिर आती है हमारी ई एफ जी एच अंदर वाले की, तो अंदर वाले में है length of E F G H forty minus two minus two, तो ये आ गया thirty six minus two minus two क्यों किया, क्योंकि पूरी लाइन है फोर्टी मीटर, दो मीटर इधर छोड़ रखा है, दो मीटर इस तरफ छोड़ रखा है, तो बीच में कितना बच गया forty minus two minus two thirty six. ऐसे ही चौड़ाई जो है, ये पूरी चौड़ाई जो है सिक्सटीन मीटर है, अंदर वाली जगह निकालनी है तो दो मीटर ऊपर छोड़ दो, दो मीटर नीचे, तो ये आ जाएगा sixteen minus two minus two twelve metre. अब आती है हमारी एरिया की, area of E F G H कितना आएगा, thirty six into twelve four thirty two metre square, ये एरिया आ चुका है। अब हमें करना क्या है, हमारे पास दो काम है करने वाले। एक तो हमें करना है जो हमारा पाथ है उस पर ईंटें लगवानी है, तो पाथ का एरिया कैसे आएगा, एरिया ऑफ पाथ बाहर वाला जो बड़ा है एरिया हमारा ए बी सी डी, उसमें से आप अंदर वाले छोटे एरिया को माइनस कर देंगे तो एरिया ऑफ पाथ आ जाएगा area of A B C D. A R का मतलब होता है एरिया ऑफ ब्रैकेट के अंदर जो होता है उसका, area of A B C D minus area of E F G H, तो ये आ जाएगा ए बी सी डी का एरिया हमने निकाला था six forty minus E F G H का फोर थर्टी टू, तो माइनस करने के बाद आंसर आ जाएगा two zero eight metre square. उसके बाद हमें जो है क्या करना है, cost of one metre square, किस चीज़ का कॉस्ट है, paving the road with bricks, road पे ईंटें लगवाने का एक मीटर स्क्वायर का खर्चा है पंद्रह रुपये, तो दो सौ आठ मीटर स्क्वायर का खर्चा कितना आएगा, ये आ जाएगा fifteen into two zero eight, तो ये हो जाएगा three thousand one hundred twenty. तो इतना खर्चा जो है ईंटें लगवाने का। अब जो बीच वाला हिस्सा था E F G H, E F G H का कॉस्ट जो है वो कितना होगा, वो हैगा cost of putting grass in one metre square, एक मीटर स्क्वायर में घास लगाने का खर्चा है नाइन रुपीज़, तो हमारा जो एरिया है वो है फोर थर्टी टू, तो इसका खर्चा कितना आएगा nine into four thirty two, तो ये हो जाएगा three thousand eight hundred eighty eight rupees. तो इस तरह से आपने इस सम को सॉल्व करना है। नेक्स्ट आता है फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ में है a school auditorium is fifty metre long thirty metre wide, मतलब एक स्कूल का ऑडिटोरियम है जो कि पचास मीटर लंबा है और तीस मीटर चौड़ा है, तो हमने ये रेक्टेंगल बनाया। फिर the auditorium is surrounded by a veranda, मतलब उसके चारों तरफ एक वरांडा जो है बना दिया गया है।
फाइव मीटर वाइड। और ये वरांडा कैसा है, पाँच पाँच मीटर जो है आगे छत को बढ़ा दिया गया है बरांडा बनाने के लिए, ठीक है। तो पाँच पाँच मीटर चारों तरफ से है। Find the area of veranda, तो हमें एक तो एरिया निकालना है वरांडा का। तो वरांडा का एरिया कैसे निकालेंगे, बाहर वाले एरिया में से अंदर वाले एरिया को माइनस करके। इस बार हमें जो डायमेंशन गिवन है लेंथ और ब्रेड्थ वो अंदर वाले एरिया की गिवन है, तो हम जो बाहर वाले की लेंथ निकालेंगे। अब हमें पता है ए बी, ए बी जो है वो है फिफ्टी, लेकिन ई एफ कितनी आएगी, पाँच इधर जोड़ दो पाँच इधर, क्योंकि पाँच पाँच एक्स्ट्रा कर दी ना तो दस जुड़ गया, तो बाहर वाली आ जाएगी सिक्सटी। तो ये हमने कैसे निकाला, यहाँ पे पहले हमने लिखा length of A B C D, A B C D जो ट्रायंगल है उसकी लेंथ जो है वो कितनी है फिफ्टी मीटर। फिर ब्रेड्थ जो है A B C D rectangle की वो कितनी है थर्टी मीटर। तो इसका area of A B C D कितना हो जाएगा fifty into thirty, fifteen hundred metre square. फिर आता है length of E F G H. अब ई एफ जी एच है बाहर वाला रेक्टेंगल, तो इसकी लेंथ कैसे आएगी, फिफ्टी अंदर वाला, पाँच इधर है पाँच इधर है, तो टोटल हो जाएगा fifty plus five plus five sixty metre. ऐसे ही ब्रेड्थ जो है वो है ई एफ जी एच की थर्टी इस तरह से है, पाँच ऊपर आ गया पाँच नीचे आ गया, तो ये मिलके हो जाएगा फाइव प्लस फाइव टेन और थर्टी प्लस टेन फोर्टी, और इसका एरिया जो है वो आ जाएगा sixty into forty twenty four hundred metre square. तो ये एरिया आ चुका है अंदर वाला। अब अगर हमें वरांडा का एरिया निकालना है, ये जो सराउंडिंग बाउंड्री है इसका एरिया निकालना है, तो वो हम बाहर वाले एरिया में से अंदर वाले को माइनस कर देंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा area of veranda E area of E F G H minus area of A B C D. तो माइनस करने के बाद twenty four hundred minus fifteen hundred, तो ये आ जाएगा नाइन हंड्रेड मीटर स्क्वायर इस पाथ का एरिया है। अब हमें एक और काम करना है यहाँ पे कि if tiles of fifty centimetre into fifty centimetre, इसका मतलब टाइल जो है वो स्क्वायर शेप में है जिसकी साइड है फिफ्टी सेंटीमीटर। अब ध्यान देने की बात है, ये जो हमने निकाला एरिया ये मीटर स्क्वायर में है और टाइल का एरिया जो आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। तो हमें करना क्या था, fixed on the veranda. Veranda जो है ये वाला जो एरिया निकाला है इसमें हमें ये जो टाइल लगवानी है फिफ्टी इंटू फिफ्टी सेंटीमीटर वाली, तो कितनी टाइल जो है लगेंगी। जब भी आपको इस तरह क्वेश्चन आए किसी एरिया में कोई पत्थर लगाना है, टाइल लगवानी है, तो आपको क्या करना है, बड़े एरिया के डिवाइड में एक टाइल का एरिया कर देना है। मतलब जिस एरिया में लगवानी है उसके डिवाइड में टाइल का एरिया, तो वो आ जाएगा हमारी कितनी टाइल उसमें लगेंगी। तो अब हमारे पास एरिया हमने निकाल लिया है, जितने एरिया में लगवानी है वो है नाइन हंड्रेड मीटर स्क्वायर। अब एक टाइल का एरिया निकालना बाकी है, तो टाइल जो है वो स्क्वायर है, तो एरिया ऑफ वन टाइल आ जाएगा side into side fifty into fifty, ये हो जाएगा twenty five hundred centimetre square. Number of tile required, अब ये कैसे बनेगी, एरिया ऑफ वरांडा जिसमें टाइल लगवानी है और एरिया ऑफ वन टाइल, तो ये जब हम डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कितनी टाइल्स जो है इसमें लगेंगी। लेकिन उससे पहले जो नोट करने वाली इंपॉर्टेंट बात है वो है ये कि इसका एरिया मीटर स्क्वायर में है और जबकि ये सेंटीमीटर स्क्वायर में है। तो इसको हम बड़ी यूनिट को हमेशा छोटे में बदलते हैं, तो इसको हम सेंटीमीटर स्क्वायर में बदलेंगे तो वो कैसे बदला जाएगा। आप देखें एक मीटर में जो है वो सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है, तो मीटर स्क्वायर का मतलब क्या होता है, मीटर इंटू मीटर। ठीक है, तो metre one metre into one metre कितना हो जाएगा, हंड्रेड सेंटीमीटर गुना में हंड्रेड सेंटीमीटर। तो हंड्रेड इंटू हंड्रेड कितना होता है, टेन थाउजेंड। तो मतलब वैसे एक मीटर को सेंटीमीटर बनाने के लिए सौ से गुना करनी पड़ती है, लेकिन एक मीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर स्क्वायर में बनाने के लिए टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करनी पड़ती है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा नाइन हंड्रेड और साथ में लिखा मल्टीप्लाई में टेन थाउजेंड। ये टेन थाउजेंड क्यों आया, मीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज करने के लिए, वरना हमारा आंसर गलत आएगा, क्योंकि एक यूनिट अलग हो एक यूनिट अलग हो तो उसको सॉल्व नहीं किया जाता है, दोनों को सेम करने के बाद ही सॉल्व करना होता है। तो हमने ये सॉल्व किया, कैसे सॉल्व किया, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल कर देनी है, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, नाइन फोर जा thirty six, two zero as it is. तो हमें पता चल गया थर्टी सिक्स हंड्रेड टाइल जो है इस एरिया में लग सकती हैं। फिर आता है फिफ्थ क्वेश्चन, आसान है बिल्कुल। A rectangular field of seven fifty metre long, four fifty metre broad. इसकी लंबाई जो है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये लंबाई जो है सात सौ पचास मीटर है, और ये चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक, ये चौड़ाई जो है वो चार सौ पचास मीटर है। सात सौ पचास और चार सौ पचास। Has two roads in the middle of it, इसके बिल्कुल बीच में दो रोड बनाए गए हैं इस तरह से, which are five metre wide running at right angle, एक दूसरे के साथ राइट एंगल पे नब्बे डिग्री पे हैं और पाँच पाँच मीटर ये चौड़े हैं, ठीक है, दोनों road. One along its length, एक लेंथ के अलोंग है इस तरह से, and other along its breadth, दूसरा इस तरह से है। Find the area of road. अब एरिया ऑफ रोड तो हम निकाल देंगे, लेकिन कंसेप्ट क्या लगेगा इसमें वो हमें सीखना है। सबसे पहली चीज़ हमें देखना है, अगर हम इसका एरिया निकालते हैं, ये रेक्टेंगल है, छोटा रेक्टेंगल बन रहा है, फिर इसका निकालते हैं, ये भी एक रेक्टेंगल है। अब इनको हम डायरेक्ट अगर प्लस करेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ जो ध्यान देने की होगी वो क्या, कि ये बीच वाली जगह है वो दोनों में आती है। तो जब हम इसका एरिया कैलकुलेट करेंगे तब भी इस जगह का एरिया कैलकुलेट हो जाएगा, और जब हम इसका करेंगे तब भी हो जाएगा। तो हमें ये एक ही बार कैलकुलेट करना है, दो बार नहीं। तो हम क्या करेंगे, area of A B C D plus area of E F G H, फिर माइनस कर देंगे बीच वाला एरिया जो है एक बार, आई जे के एल का एरिया एक बार माइनस जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि ये दो बार आ गया, इसमें भी आ गया और इसमें भी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम देखते हैं ए बी सी डी जो रेक्टेंगल बन रहा है अंदर छोटा, इसकी लेंथ और ब्रेड्थ कितनी है। अब आप देखें इसकी लेंथ लंबाई जो है वो इसी के जितनी है, तो ये लंबाई जो है सात सौ पचास है, चौड़ा हमें बता रखा है पाँच मीटर है। तो फर्स्ट हम लिखेंगे length of A B C D, A B जो है लेंथ है इसकी ये वाली, तो ये कितनी है सात सौ पचास मीटर, सेवन फिफ्टी, और ब्रेड्थ जो है वो है फाइव मीटर। अब area of A B C D कितना हो जाएगा, seven fifty metre into five metre, तो ये आ गया three thousand seven hundred fifty metres. उसके बाद length of E F G H, ई एफ जी एच है ये वाला रेक्टेंगल वर्टिकल जो है इसकी लेंथ जो है ये वाली लंबाई जो है वो कितनी होगी, जितनी ये बाहर है 450 है तो ये भी 450 हो जाएगा, ठीक है। और चौड़ाई जो है इसकी चौड़ाई 5 मीटर हमें बता रखी है पहले से, तो इसका एरिया आ जाएगा four fifty into five, two thousand two hundred fifty metre square. अब हमें वैसे तो इन दोनों को प्लस करके टोटल आ जाना चाहिए, लेकिन जो ध्यान देने की बात है, जो हमारा सम गलत करवाती है वो ये कि ये बीच वाला स्क्वायर एरिया जो है वो दो बार आ गया है, इस रोड में भी आ गया, इसमें भी आ गया, तो एक बार हम माइनस कर देंगे क्योंकि एक बार तो ये चाहिए बीच में। तो हम यहाँ पे लिखेंगे area of square I J K L, तो स्क्वायर का एरिया होता है साइड इंटू साइड, तो ये आ गया 25 मीटर स्क्वायर। अब हमें लास्ट काम करना है क्या, टोटल एरिया ऑफ रोड, वो क्या आएगा, area of A B C D plus area of E F G H minus area of I J K L, तो ये आ जाएगा 3750 प्लस 2250 माइनस 25, तो इनको प्लस करेंगे तो ये हमारा आंसर हमें मिल जाएगा 5975 मीटर स्क्वायर। फिर है बारी सिक्स्थ क्वेश्चन की, सबसे आसान इस एक्सरसाइज का ये सम है, बिल्कुल ही आसान, ना कोई एरिया निकालना ना कुछ। The outer length and breadth of frame, ये जो फ्रेम है इसकी बाहर वाली लंबाई और चौड़ाई कितनी है, 60 और 40। तो क्या होता है, if the width of frame, अगर ये जो, ये देखो ये चौड़ाई है ना, विड्थ, फोटो तो बीच में है, ये जो लकड़ी की चौड़ाई है, फ्रेम की चौड़ाई है 2.5 सेंटीमीटर हो, तो what is the length and breadth of picture, तो पिक्चर की लेंथ और ब्रेड्थ कैसे आएगी। तो हम इसका एक डायग्राम बनाते हैं रफ यहाँ पे। ये तो है बाहर वाला फ्रेम, इसके अंदर यहाँ पे इस तरह से फ़ोटो लगी हुई है। अब हमें क्या बताया गया कि बाहर वाला ये 60 मीटर है, ये 40 मीटर है। अब 2.5 सेंटीमीटर विड्थ का फ्रेम है, तो इधर भी 2.5 है, इधर भी 2.5 है, इधर भी है और इधर भी। अब आप देखें लेंथ कैसे आएगी, लेंथ ऑफ पिक्चर आपने पूरा लिखना है, लेंथ ऑफ पिक्चर कैसे आएगी। वैसे बाहर वाली लेंथ जो है वो है 60, इसमें से ढाई इधर से माइनस कर दो, 2.5 इधर से माइनस कर दो, तो यहाँ पे लिखेंगे हम 60 माइनस 2.5 माइनस 2.5, तो 60 में से ढाई और ढाई पाँच हो गया। ढ-, ये आपको समझ आ रहा है ना, ढाई और ढाई पाँच, two point five, two point five, इसको आप प्लस कर देंगे, टू, अ, प्लस नहीं करना है, वैसे आप देख सकते हैं ढाई और ढाई पाँच को माइनस करना है। अगर ऐसा नहीं आता है तो 60 में से पहले 2.5 माइनस करो, फिर टू, अ, 2.5 का माइनस कर दो, तो ये आ जाएगा आपका 55 सेंटीमीटर। ये तो आ गई आपकी लेंथ। ब्रेड्थ कैसे आएगी, ब्रेड्थ आपकी आएगी 40 माइनस, इधर से भी ढाई माइनस करना है, इधर से भी ढाई माइनस करना है, 2.5 माइनस 2.5, तो ये आ जाएगा 40 में से टोटल 5 माइनस करना है हमें, तो 35। तो लेंथ जो है वो हो जाएगी 55, ब्रेड्थ हो जाएगी 35। इसके बाद है लास्ट क्वेश्चन सेवेंथ, इसमें है इस साड़ी 5.5 मीटर लॉन्ग, एक साड़ी जो है पाँच, साढ़े पाँच मीटर की है एंड 1.25 मीटर वाइड, और इतनी जो है चौड़ी है। है जारी बॉर्डर 2.5 सेंटीमीटर ब्रॉड। ये जारी बॉर्डर का मतलब है डिज़ाइनिंग है साइड्स में। अब वो डिज़ाइनिंग कैसी है, अलोंग विड्थ, विड्थ के अलोंग, चौड़ाई के अलोंग, विड्थ होती है ये वाली, विड्थ के अलोंग जो बॉर्डर है वो कैसे है, एक तरफ जो है वो पाँच सेंटीमीटर का है और एक तरफ पच्चीस सेंटीमीटर का है। लेकिन जो लेंथ के अलोंग था जारी बॉर्डर वो था 2.5 सेंटीमीटर दोनों तरफ, तो इस तरफ और इस तरफ सेम है, ठीक है। तो हमने ये डायग्राम बनाया है, आपने भी इस तरह से बना लेना है। फिर क्या करना है, फाइंड द area of zari. तो यहाँ पे हिंट भी कुछ दे रखा है, आप इस हिसाब से करते, कर सकते हैं, और एक मेथड जो मैं करवाऊंगा उससे भी आप कर सकते हैं। क्या करना है हमें, हमें इस बॉर्डर का एरिया निकालना है। तो हम क्या करेंगे, पहले निकालेंगे बड़ा एरिया, ठीक है, ए बी सी डी का, फिर निकालेंगे ये छोटा एरिया, फिर बड़े में से बीच वाले एरिया को माइनस कर देंगे तो अपने आप ही ये जरी बॉर्डर का एरिया बच जाएगा ना, बिल्कुल सिंपल। तो हम यही काम करने वाले हैं यहाँ पे। लेंथ ऑफ साड़ी ये है ए बी, अब यहाँ पे था 5.5 सेंटीमीटर, अ, मीटर, मैंने इसको सेंटीमीटर में चेंज किया, क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे नोट करें ये जो डायमेंशन है वो सेंटीमीटर में है, तो बड़े को छोटे में हम करेंगे कैसे, एक से-, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, आपको ये पता होना चाहिए, एक मीटर में 100 सेंटीमीटर। तो मीटर से जब सेंटीमीटर में बनाएंगे तो 100 से मल्टीप्लाई। अब 5.5 था तो इसका पॉइंट खोलेंगे तो नीचे आएगा 10। अब इसको सेंटीमीटर बनाने के लिए 100 से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 से 0 कैंसिल, 55 के 10 से मल्टीप्लाई तो ये आ गया 550 सेंटीमीटर। तो इस तरह से मैंने यहाँ लिखा है। ऐसे ही 125 था ये, तो ये आ जाएगा one point twenty, अ, टू फाइव था तो one twenty five by hundred, और इसको सेंटीमीटर बनाने के लिए 100 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 100 से 100 कैंसिल, तो ये आ जाएगी लेंथ 125 सेंटीमीटर। तो अब हम जो लेंथ और ब्रेड्थ का यूज़ करेंगे वो 5.5 की जगह करेंगे 550 और 1.25 की जगह करेंगे 125। तो एरिया इसका निकालते हैं A B C D, A B C D है बाहर वाला एरिया, तो ये आ जाएगा 550 इंटू 125। तो इनके आप मल्टीप्लाई करके देखना, ये आएगा 68,750 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये सेंटीमीटर हो चुका है। फिर ऐसे ही area of E F G H, E F G H का एरिया कैसे आएगा, अब अंदर वाली हमें लेंथ पता होना चाहिए और ब्रेड्थ, ये है इसकी लेंथ। अब आप देखें बाहर वाले से ये कितनी कम है, बाहर वाली है 550, इसमें से 5 सेंटीमीटर इधर से कम कर दो और 25 इधर से कम कर दो, तो ये लेंथ आ जाएगी 550 माइनस 5 माइनस 25। तो टोटल कितना माइनस कर दिया हमने, टोटल हम माइनस कर देंगे इसमें से 30। पहले 550 में से 5 को घटा दें 545, फिर उसमें से 25 को माइनस कर दें तो यह आ जाएगा 520 सेंटीमीटर। ऐसे ही जो ब्रेड्थ बनेगी वो कैसे बनेगी, ब्रेड्थ जो बाहर वाली है ये वाली लंबाई है 125, इसमें से 2.5 और ऊपर से और 2.5 नीचे से माइनस कर देना है, तो 2.5 और 2.5 टोटल कितना हो गया 5। तो 125 में से 5 को घटाएंगे 120 आ जाएगा।
अब हमें सिर्फ एक काम करना है, वो क्या, बड़े एरिया में से छोटे एरिया को माइनस। तो area of E F G H आ जाएगा five twenty into one twenty, sixty two thousand four hundred centimetre square. तो एरिया ऑफ जारी कितना आ जाएगा, area of A B C D जो बाहर वाला बड़ा एरिया है minus area of E F G H. तो यहाँ पर माइनस करने के बाद आपका जो फाइनल एरिया है वो आ चुका है six hundred thirty, sorry, six thousand three hundred fifty centimetre square. तो ये थी आपकी exercise 16C। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।